असलाम लेकुम स्टूरेंट्स, क्लास सेक्स आपकी बुक हम एपकी बुक केंप्यूटर एजूकेशन का जो है हम लोग कर रहे थे चेप्टर हमारा फर्स चेप्टर हम लोग कर रहे थे डिदक्शन टू कम्प्यूटर ठीक है और आज हमने इसका पेज नम्र 12 है यहां से इसकी हमने स्टार्ट करनी है इसको हमने इसकी रिदिंग स्टार्ट करनी है पेज नम्र 12 से तो उस पे चलते हैं बार में बताया था और उसमें हमने यह तमाम कीज, जो हैं डिसकस, की थी, जो है, जिसमें अलफा, न्मेरिक की ज опасσα, करसर, कंट्रोल, की, न्यूमेरिक की let's you move cursor more than one space at a time यानि कि इसे जब आप cursor को आप move करते हैं आप writing करे होते हैं आप लिख रहे होते हैं तो जो है जो आप tap key को दबाते हैं तो उसे ही होता है कि space बार के दबाने से एक बार space पड़ती है न लेकिन tap key को प्रेस करने से जो है तीन या चार character की space आपके page के उपर आ कमारा यह जो escape की है इसके उपर कि escape की उस तो terminate the any process in between किसी भी window को या किसी भी काम को खतम करने के लिए escape की इस्तमाल होती है ठीक है आप कोई काम कर रहे हैं तो उसको आप वुरे तौर पर खतम करना चाहते हैं तो आप escape की के जरीए कर सकते हैं उसके बाद है caps lock का पता है कि आप computer के अंदर जब भी लिख रहे होते हैं तो आपके जो है capital letter or small letters में लिखने के लिए caps lock की इस्तमाल होती है caps lock की जब on होगी तो capital letter में लिखा हो आएगा और जब ये off होगी तो जो है आपकी screen पे जब आप कुछ भी लिखेंगे तो वो small letter में लिखा हुआएगा ठीक है बागी कीज के साथ ये इस्तमाल होती है उनके मिलने से जैसे अगर जो है R प्लस F4 करेंगे तो इससे कोई भी window जो है आपकी close हो जाएगी और control प्लस O करेंगे तो कोई भी जो नई file है या कोई भी नई जो आपके आप खुलना चाहते है file वो खुल जाएगी तो ये जो दो के साथ जब F4 होगा तो ये तब जाकर जो है ये किसी भी प्रोग्राम window को जो है ये खोलेगा या उसको close करेगा sorry ठीक है अच्छा उसके वाँ चलते हैं इंटर की के ओपर इंटर की के दो काम है यहां पर to start a new line नई line को start करने के लिए and to execute a command किसी भी command को execute करने के लिए किसी एक नई line तो शूरू नहीं हुई क्या हुआ उससे आप नई page पर चले गए ठीक है तो इस तरीके से इंटर की के जरीए ये दोनों काम होते हैं ठीक है अच्छा उसके बाद किसी document में आप लिख रहे हैं तो इंटर की आप प्रेस करेंगे तो cursor जो है वो निशली line पर जो है column पर इसमें delete की, delete की नाम से ही पता है बटा आपको किसी भी जिसको आप select करेंगे हैं कोई भी आप जो है आपने text दिखा बहुत तो इसको ये delete कर सकती है ये किसी भी document को folder को ये delete जो है ये कर सकती है ठीक है अच्छा उसके बाद यहां पर चलते हैं हम लोग यह है backspace की backspace की जो है is used to erase a letter or number to the left of the cursor ये जो है ये किसी भी cursor को किसी भी जो है लफ्स को ये delete करने के लिए इस्तमाल हो सकती है किस side पे जो है left side पे क्योंकि इसका जो arrow है ये आप देख रहे हैं ये left side पे बना हुआ है तो left side पे किसी भी character को जब आप screen पे computer की लिख रहे होते हैं तो इसको ये delete करने के लिए जो है ये इस्तमाल होती है home की जो है ये बिलकुल आपको ले जाती है start page पे जैसे आपने word में आपने document कोई खोला है और उसके 100 pages है और आप 50 पे page पर है ठीक है तो जो है क्या होगा इससे आप home पे press करेंगे तो ठीक है तो home की जो है moves the cursor to the beginning of the line और screen तो य ये क्या होगा ये बिलकुल आपको start पहले page पे ले जाएगी ठीक है या line पे अगर आप एक जो है उस पे है अगर एक page पर आपने दो चार पांच लाइने लिखी है एक ही page पर है तो ये आपको पहली line पे पहले जो है वो लफ़ पे ले जाएगी और अगर आपके pages हैं काफ सरको ठीक है और जो है जिसे आप page पर है या line पर है तो आपको सबसे आखरी वले page पर ले जाएगी या पर सबसे जो है आपको आखरी वले line पर आपको ले जाएगी ठीक है उसके बाद आते हैं हम लोग का जो है shift key पे तो shift keys are used to type the capital letter आप shift key को दबाई रखें keyboard पे और आप क letter है वो small letters में लिख रहा है तो अगर आप उसको प्रेस करेंगे capital letters में लिख रहा है तो अगर आप shift key को प्रेस करेंगे कोई भी letter प्रेस करेंगे तो वो उसे small में लिखेगा ठीक है shift key ultra काम करती है हमेशा ठीक है उसके बाद तो type symbols symbols पगरा भी type करने के लिए ठीक है आपके keyboard अकसर symbol होते हैं जो है वो symbol जो है उसको टाइप करने के लिए इस्तमाल होती है जैसे special character कहा जाता है जैसे question mark हो गया उसके बाद at हो गया जो आप email में डालते है इस्टारिक का symbol हो गया ठीक है तो ये जो different symbol है ये भी shift की जो है ये डालने के लिए इस्तमाल होती है ठीक है नेक्स पेज पेज़ चलते हैं माउस की तरफ यह हमरा नेक्स जो है टॉपिक है माउस का ठीक है हम इसको देखते हैं कि इसमें में क्या बता जा रहा है माउस is an input device that enables a user to select a command quickly and perform tasks आपको पता है कि computer की screen के उपर माउस का जो यह निशान है यह अभी जिसे मैंने hand में convert किया हुआ है ठीक है यह arrow का निशान होता है और यह जो निशान है यह इस्तमाल होता है क्या करने के लिए करसर को move करने के लिए यह में तभी कर पाता है जब हम mouse को move करते हैं ठीक है तो यह जो mouse है आपके सामने यह मजूद है इसके दो button है यहाँ पे पहला button जो है और कहलें के दूसरा button और यह जो है यह scroller है बीच में ठीक है इससे आप scroll करते हैं screen को यानिके उपर नीचे करने के लिए जैसे यह मैं भ इसके बाद input device की है क्योंग आप इसे input देते हैं के computer से कोई भी काम निकलवा सकते हैं इससे ठीक है आप किसी icon को select कर सकते हैं drawing कर सकते हैं उसके बाद यह कि आप input कोई भी आप उसे दे सकते हैं computer को ठीक है यह input देना ही होता है उसके बाद as the mouse moves the arrow on the screen will move at the same time ठीक है जैसे ज जो आपके सामने hand है इसको mouse pointer कहा जाता है ठीक है और इसको आप change भी कर सकते है arrow से hand में और hand से arrow में ठीक है next आगे चलते हैं आगे हमारा जो है mouse के actions mouse के काम ठीक है कि mouse किस तरह के काम करता है दो तरह के यहां पर काम है एक तो उसका बिटा यह जो है mouse के दो button है left mouse button और right button तो हम देखते हैं कि left mouse button यह क्या करता है clicking on the left mouse button will highlight the icon जब आप click करेंगे इस button पे तो कोई भी icon highlight हो जाएगा यानि कि जो है आप कहलें कि जो है ना मतलब main काम यह नहीं करता लेकिन icon को select कर देगा या उसकी properties या उसके बारे में मुझीद आपको information उस icon के बारे में दिखा देगा ठीक है अच्छा उसके बाद clicking the right mouse button will display a shortcut or quick menu यह यहां पे जो आपका left mouse button है sorry इसमें यह है कि यह जो है कोई भी icon खोलने के लिए या जो है कोई भी आप कहलें कि काम करने के लिए इस बटन को आप जब press करेंगे तो यह जो है यह shortcut यह खोलेगा किसी भी जो है आइकन का किसी भी जो है कहलें कि जो है जैसे मैंने अभी क्लिक किया है इस पे राइट बटन पर तो इसने एक विंडो एक यह इसने खोली है यह शॉर्ट कट है और आप इसके जरी कोई भी और मजीज चीज़ना स्लेक्ट कर सकते हैं और राइट क्लिक करने से कुछ भी नहीं हुआ इसमें कि यह आइकन को स्लेक्ट करने के लिए इस्तमाल होता है में काम जो है यह हमारा यह राइट माउस बटन यह तो हमारी प्रापरड़िस को दिखाने के लिए इस्तमाल होता है और जो main काह में ये left mouse बटन करता है ठीक है अच्छा उसके बाद हम सालते है double click पर double click करने से क्या होता है double click किस को करने से quicking pressing and releasing the left mouse button twice is called double click ठीक है double click क्या होता है कि जब आप mouse की button को जो है वो प्रेस करते हैं या उसे जब आप release करते हैं quickly pressing यानि कि दो दोफा जब आप उसे click करते हैं mouse button को तो वो कहलाता है जो है double click कहलाता है left mouse button को और this button is used to open a folder उसके करने से क्या होता है आप किसी भी icon पर जाके दोफा left mouse button को जब आप click करेंगे तो वो icon क्या होगा खुल जाएगा ठीक है और dragging के अधर drag होता है कि to press or continue the hold down the left mouse button and move the mouse is dragging यानि कि किसी भी icon के उपर जाके जो है वो left mouse button को दबाई रखना और उसको उठा के icon को जो है आप किसी भी page के हिसे पर उसे छोड़ सकते हैं ड्रैग कर सकते हैं तो इसे कहते हैं जो है dragging का का काम करना जानी कि किसी भी icon को उठाना screen के किसी भी जो है हिसे से और किसी दूसरे हिसे पर जाके उसे skip कर देना छोड़ देना mouse button के जरीए ठीक है आप किसी भी icon को select करें उस icon पर जाएं और left mouse button प्रेस करें और left mouse button आपने प्रेस किये रखना है उसको छोड़ना नहीं है ठीक है लाकर किसी भी आप screen के किसी भी icon को जाकर आप left mouse button को छोडेंगे तो वो आपका जो आइकन है वो आपकी इस जगह से उठके जो है ड्रैग होके दूसरी लोकेशन पे आ के जो है वो क्या हो जाएगा वहां पे रिलीज हो जाएगा वहां पे वो जो है वो उसकी location चेंज हो जाएगी ठीक है तो बचों आज के लिए इतना ही है हमारा lecture ठीक है और उसके बार drop, drop का मतलब यही है उसको छोड़ना यानि के drag का मतलब इसको घसीड़ना ठीक है और drop का मतलब है कि उसको लाके उसके किसी भी दूसरी location पर इसको छोड़ देना, drop कर देना ठीक है क्या करते हुए left mouse बटन को प्रेस करते हुए ठीक है तो अभी यहां तक काफी आपके लिए तो इसको आप पढ़ें और जो है आपने अच्छे तरीके से इन तमाम lectures को तयार करना है और जो है लिखना है assignment आप कहाएगी इसको और यह आपके समझने के लिए है ठीक है बच्चो अके, आला हाफिज